नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं शिल्पी आप सबका फिर से एक बार आज के अपने इस लेक्चर में स्वागत करते हैं। तो आज हम यहाँ पर नेक्स्ट लेक्चर देख रहे हैं जिसमें हम Ghatna Chakra के हिस्ट्री वाले पोर्शन को कवर कर रहे हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उन्हीं प्रश्नों को दिया जा रहा है जो कई बार पूछे गए हैं या जिसके आने की संभावनाएँ ज़्यादा हैं। ठीक है, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं मेरे इंस्टाग्राम चैनल पर, मेरे टेलीग्राम चैनल पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। कोई क्वेरी है, कोई प्रश्न है, पीडीएफ इत्यादि आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। और इसी के साथ साथ जो आपको आई दृष्टि Ghatna Chakra का करंट अफेयर्स कराया जा रहा है, रेगुलर उसका वीडियो आ रहा है, वो ज़रूर देखिए, वो आपके एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बेहद महत्वपूर्ण है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वीडियोस को शेयर करना नहीं शुरू किया या वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ सारे काम करिए, क्योंकि हम भी आपके लिए उतनी ही मेहनत कर रहे हैं। तो आशा करते हैं कि आप भी इस चीज़ को समझें। पहला प्रश्न आज का क्या कहता है, ब्रह्म समाज की स्थापना हुई थी, किस वर्ष में हुई थी? 1827, 1829, 1831, 1843। एक्चुअली राजा राम मोहन राय ने 1828 में, जो कि ऑप्शन यहाँ अवेलेबल नहीं है, 1828 में ब्रह्म समाज नाम से एक नए समाज की स्थापना की, जिसे आगे चलकर ब्रह्म समाज के नाम से जाना गया। और इस समाज ने मूर्ति पूजा का विशेष विरोध किया और एक ब्रह्म की पूजा का उपदेश दिया। ये ऐसे लोगों की जमात थी जो ईश्वर की एकता में विश्वास करते थे और मूर्ति पूजा से अलग रहते थे। इस नवीन धर्म में सामाजिक रीति रिवाजों और धार्मिक कर्मकांडों के लिए कोई स्थान नहीं था। यानी कि ब्रह्म समाज ने रंग, वर्ण और मत पर विचार किए बिना मानव मात्र के प्रति प्रेम, जीवन की उच्चतम विधि के रूप में मानवता की सेवा पर ज़्यादातर बल दिया था। ठीक है, तो 1828 में 20 अगस्त को ब्रह्म समाज की स्थापना हुई थी। किसके द्वारा? राजा राम मोहन राय के द्वारा, क्योंकि आगे ऐसी घुमा फिरा कर प्रश्न पूछे गए हैं। ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? हमने अभी देखा, राजा राम मोहन राय ने की थी। ठीक है, राजा राम मोहन राय द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना कब हुई थी? तो यहाँ क्या पढ़ा है आपने, 1828 में हुई थी। ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ब्रह्म समाज के संस्थापक थे सी आर दास, महात्मा गांधी, राजा राम मोहन राय, स्वामी दयानंद सरस्वती। तो देखिए उसी कड़ी में से समझना है कौन थे, राजा राम मोहन राय थे। ठीक है, ऐसे ही घुमा फिरा कर एक ही चीज़ को कई, किस तरह से पूछ सकते हैं। राजा राम मोहन राय को राजा उपाधि किसने दी थी? लॉर्ड विलियम बेंटिक ने, अकबर द्वितीय ने, ब्रह्म समाज के अनुयायियों ने, सती प्रथा का विरोध करने वाले बुद्धिजीवियों ने। तो आप देखेंगे जो मुगल बादशाह अकबर द्वितीय हैं, इन्होंने राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि के साथ अपने दूत के रूप में 1830 ईस्वी में तत्कालीन ब्रिटिश सम्राट विलियम चतुर्थ के दरबार में भेजा था और राय को इंग्लैंड में सम्राट से मुगल बादशाह अकबर द्वितीय को मिलने वाली पेंशन की मात्रा बढ़ाने पर बातचीत करनी थी। और इंग्लैंड ने ब्रिस्टल पर ही, ब्रिस्टल में ही 27 दिसंबर 1833 को राजा राम मोहन राय की मृत्यु हो गई, जहां उनकी समाधि स्थापित हुई थी। तो कहने का तात्पर्य यह है कि अकबर द्वितीय जो है मुगल बादशाह, उन्होंने इनको राजा की उपाधि दी थी, ठीक है। राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने विभूषित की थी? औरंगज़ेब, रॉबर्ट क्लाइव, महात्मा गांधी, सम्राट, मुगल सम्राट अशोक द्वितीय। तो मुगल सम्राट अशोक द्वितीय ने की थी, अभी हमने ऊपर डिटेल में समझा है ना इसको। राजा राम मोहन राय की उपाधि है कोलकाता में, पटना में, ब्रिस्टल इंग्लैंड में, कनाडा में। तो अभी समझाया था कि ब्रिस्टल में ही 1833 में इनकी मृत्यु हुई थी, तो वहीं पर इनको इस उपाधि से नवाजा गया था। ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट हो जाता है। निम्नलिखित पर विचार कीजिए, Calcutta Unitarian Committee, Tabernacle of New Dispensation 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 और dispensation, okay, Indian Reform Association. Keshab Chandra Sen का संबंध उपयुक्त में से किसकी या किनकी स्थापना से? एक और तीन, दो और तीन, तीन, एक, दो और तीन, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ऑप्शन बी जो है केवल दो और तीन, यानी कि टेवर tabernacle of New Dispensation, Indian Reform Association जो है उस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। और इसके आगे देखते हैं, वही भारतीय ब्रह्म समाज के संस्थापक थे देवेंद्र टैगोर, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, केशव चंद्र सेन, राजा राम मोहन राय। तो हमने देखा यहाँ कौन थे? केशव चंद्र सेन, भारतीय ब्रह्म समाज, ब्रह्म समाज नहीं, भारतीय ब्रह्म समाज के संस्थापक जो है वो केशव चंद्र सेन थे। और देवेंद्र नाथ ने 1865 में केशव चंद्र सेन से आचार्य की उपाधि छीन ली। इसके फलस्वरूप केशव चंद्र सेन मौलिक ब्रह्म समाज से अलग हो गए और देवेंद्र नाथ टैगोर के तहत समाज की मूल शाखा ने स्वयं को आदि ब्रह्म समाज के नाम से पुकारा। और आचार्य केशव चंद्र सेन के नेतृत्व वाले गुट ने अपने भारतीय समाज, भारतीय ब्रह्म समाज या नवीन ब्रह्म समाज का नाम दिया, ठीक है। 1878 में नवीन ब्रह्म समाज में पुनः फूट पड़ी जब केशव चंद्र सेन द्वारा अपनी तेरह वर्षीय पुत्री का विवाह कूच विहार के राजा के, के जो है किए जाने के विरोध में था, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या देखा, आदि ब्रह्म समाज की स्थापना भी किसको, किसके द्वारा की गई है, अभी हमने समझा। ऊपर जैसे हमने देखा केशव चंद्र सेन भारतीय ब्रह्म समाज के संस्थापक थे, वैसे ही आदि ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की है, देवेंद्र नाथ टैगोर ने की है, ठीक है। याद रहेंगी दोनों चीज़ें, कंफ्यूज नहीं होना। ब्रह्म समाज, भारतीय ब्रह्म समाज, आदि ब्रह्म समाज। तो कमेंट बॉक्स में बताइए तीनों की स्थापना किसके संस्थापक ने की है। ब्रह्म समाज का सिद्धांत आधारित है नास्तिकता पर, अद्वैतवाद पर, एक, एक देववाद पर, बहुदेववाद पर। तो ब्रह्म समाज का जो सिद्धांत है, आप देखेंगे राजा राम मोहन राय ने 1828 में ब्रह्म समाज की नींव डाली। तो ब्रह्म समाज की स्थापना का जो उद्देश्य था वो एकेश्वरवाद की उपासना, मूर्ति पूजा का विरोध और अवतारवाद का खंडन, और ब्रह्म समाज ने सार्वभौम ईश्वर की उपासना पर बल दिया था, ठीक है। ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है। तो देखिए राजा राम मोहन राय ने निम्न में से किसका विरोध नहीं किया था? बाल विवाह, सती प्रथा, पाश्चात्य शिक्षा या मूर्ति पूजा। तो देखिए यहाँ पर क्या है, शिक्षा के क्षेत्र में राजा राम मोहन राय ने अंग्रेजी शिक्षा के ये तो पक्षधर थे। इनके अनुसार एक उदारवादी पाश्चात्य शिक्षा ही अज्ञान के अंधकार से हमें निकाल सकती है और भारतीयों को देश के प्रशासन में भाग दिला सकती है, ठीक है। <clears throat> तो इन्होंने जो है यहाँ पर पाश्चात्य शिक्षा का विरोध नहीं किया था। तो याद रखिएगा, ये मत सोचिएगा समाज सुधारक थे तो पाश्चात्य शिक्षा का शायद इन्होंने विरोध किया हो, जबकि नहीं किया था। तो ऐसी चीज़ों को हमें याद रखना है, ठीक है। इसके बाद अगला प्रश्न हमारा क्या कहता है, यहाँ पर निम्नलिखित में से किसी राजा राम मोहन राय के धार्मिक सामाजिक विचारों के विरोध से विरोध में प्रारंभ किया गया दिग्दर्शन, समाचार चंद्रिका, संवाद कौमुदी, बंगाल गजट, ठीक है। तो शिक्षा के क्षेत्र में राजा राम सॉरी माफ़ी चाहती हूँ, यहाँ पर राजा राम मोहन राय ने धार्मिक सामाजिक विचारों के विरोध में देखेंगे भवानी चरण बंदोपाध्याय ने 1822 ईस्वी में समाचार चंद्रिका पत्रिका का प्रकाशन शुरू किया। इससे पूर्व के वे संवाद कौमुदी के संस्थापक थे, यानी कि यहाँ पर ऑप्शन बी हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, ब्रह्म समाज के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? इसने मूर्ति पूजा का विरोध किया, धार्मिक ग्रंथों की व्याख्या के लिए इसने पुरोहित वर्ग को स्वीकार किया, इसने सिद्धांत का प्रचार किया कि वेद त्रुटिहीन है और कूटों के आधार पर सही उत्तर चुनना केवल एक, केवल एक और दो, एक, केवल तीन, एक, दो और तीन, ठीक है। तो ब्रह्म समाज की स्थापना हमने देखा 1828 में राजा राम मोहन के द्वारा की गई। इनके सिद्धांत थे कि एकेश्वरवाद पर विश्वास और हिंदू धर्म के को कुरीतियों से मुक्त करना, मूर्ति पूजा का विरोध और पुरोहितों के वर्चस्व पर कुठाराघात करना, स्त्रियों की स्थिति को सुधारना मानना था इनका, और वेदों को त्रुटिहीन मानने वाले स्वामी दयानंद सरस्वती थे। इसलिए यहाँ पर आप देखेंगे कि <coughs> कथन जो है पहला और दूसरा ब्रह्म समाज के संदर्भ में सही है, लेकिन तीसरा सही नहीं है, तो इसलिए पहला और दूसरा ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है, आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में नव हिंदूवाद, न्यू हिंदुज्म के सर्वश्रेष्ठ प्रतिनिधि थे रामकृष्ण परमहंस, स्वामी विवेकानंद, बंकिम चटर्जी, राजा राम मोहन राय। तो यहाँ पर क्या है, रामकृष्ण परमहंस की शिक्षाओं की व्याख्या को लेकर सर, साकार करने का श्रेय स्वामी विवेकानंद को है। उन्होंने इस शिक्षा का साधारण भाषा में वर्णन किया और स्वामी विवेकानंद इस नवीन हिंदू धर्म के प्रचार के रूप में थे। 1893 में वे शिकागो गए और जहां उन्होंने world parliament of religion religion में अपना सुप्रसिद्ध भाषण दिया और इस भाषण में उन्होंने पश्चिमी संसार का सामने पहली बार भारत की संस्कृति की महत्ता को प्रभावकारी तरीके से उन्होंने वहाँ प्रदर्शन किया, प्रस्तुत किया। 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में स्वामी विवेकानंद नव हिंदूवाद के सर्वश्रेष्ठ प्रतिनिधि थे। ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। विवेकानंद ने शिकागो में आयोजित पार्लियामेंट ऑफ वर्ल्ड्स रिलीजन्स में भाग लिया था अठारह सौ बहत्तर में, अठारह सौ नब्बे में, अठारह सौ तिरानवे में, उन्नीस सौ एक में। तो यहाँ पर ऑप्शन सी जो है अठारह सौ तिरानवे में लिया था। ठीक है, स्वामी विवेकानंद ने शिकागो में आयोजित विश्व धर्म सम्मेलन में अपना भाषण कब दिया था? अठारह सौ तिरसठ, अठारह सौ बानवे, अठारह सौ इक्यासी, अठारह सौ चौरानवे। तो मध्य प्रदेश देखेंगे यहाँ पर क्या है कि आ, कहने का तात्पर्य है कि स्वामी विवेकानंद ने शिकागो में जो है विश्व धर्म सम्मेलन, ठीक है, विश्व धर्म सम्मेलन का अपना भाषण कब दिया था? तो आप देखेंगे यहाँ पर 1892 में जो है इन्होंने दिया था यहाँ पर भाषण, ठीक है, ऑप्शन बी हो जाएगा। इसके बाद अठारह सौ तिरानवे में शिकागो में आयोजित अंतर्राष्ट्रीय धर्म की संसद से संसद से किसका नाम जुड़ा? स्वामी दयानंद सरस्वती, रामकृष्ण परमहंस, स्वामी विवेकानंद, राजा राम मोहन राय। तो यहाँ पर स्वामी विवेकानंद का जो है नाम इससे जुड़ा हुआ है। तो कुछ चीज़ों को हमें याद करना पड़ेगा, रटना पड़ेगा, तभी हम वहाँ पर आंसर कर पाएँगे, ठीक है। किस वर्ष स्वामी विवेकानंद ने विश्व धर्म संसद में भाग लिया था? 1893, 1895, 1897, 1899। तो किस वर्ष किया था इन्होंने? 1893 में, ठीक है, 1893 में किया था। इनमें से किसने 1893 में शिकागो में आयोजित धर्म संसद में भाग लिया? दयानंद सरस्वती, स्वामी विवेकानंद, महात्मा गांधी, राजा राम मोहन राय या ऑप्शन डी, ठीक है। इसके बाद आप देखेंगे स्वामी विवेकानंद जो है 1893 में शिकागो में आयोजित धर्म संसद में भाग लिया, ठीक है, स्वामी विवेकानंद ने, ऑप्शन बी आता है। व्यवहारिक वेदांत के प्रतिपादक कौन है? दयानंद, राजा राममोहन राय, गांधी, विवेकानंद। तो <clears throat> व्यवहारिक वेदांत की जो यहाँ पर बात की जा रही है, व्यवहारिक वेदांत के प्रतिपादक स्वामी विवेकानंद थे और विवेकानंद के अनुसार एक धर्म के अनुसार एक धर्म के रूप में वेदांत को गहन रूप से व्यवहारिक होना चाहिए ताकि हम अपने जीवन के प्रत्येक भाग में इसका पालन करने में सक्षम हो सके। विवेकानंद ने व्यवहारिक वेदांत पर सबसे पहले अपना भाषण 10 नवंबर 1896 को लंदन में दिया था, ठीक है, ऑप्शन डी यहाँ पर हो जाएगा। इनमें से किस प्रख्यात समाज सुधारक ने ज्ञान योग, कर्म योग, राजयोग नामक पुस्तकें लिखी? स्वामी विवेकानंद, रानाडे, राजा राममोहन राय, रामकृष्ण परमहंस है यहाँ पर, ठीक है, रामकृष्ण परमहंस है। तो आप देखेंगे यहाँ पर इसके प्रख्यात की बात करें, स्वामी विवेकानंद ने ज्ञान योग, कर्म योग और राजयोग, ठीक है, जो है नामक पुस्तकें 1893 में लिखी थी और शिकागो गए, जहाँ पर उन्होंने world party parliament of religion religions यानी कि विश्व धर्म संसद में अपना सुप्रसिद्ध भाषण दिया था 1897 में। रामकृष्ण परमहंस जो है रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी, ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट हो जाता है। अब रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? रामकृष्ण परमहंस ने की थी, अभी हमने समझा, वही चीज़ यहाँ पूछी जा रही है। रामकृष्ण मिशन किसके द्वारा प्रारंभ किया गया था? रामकृष्ण परमहंस, दयानंद सरस्वती, स्वामी विवेकानंद, राजा राम मोहन राय। तो ये जो है आपका रामकृष्ण मिशन, अगर बात करें रामकृष्ण मिशन जो है, माफ़ी चाहती हूँ ऊपर मैंने गलत बोल दिया है, रामकृष्ण मिशन की स्थापना जो है किस, किसने की थी? स्वामी विवेकानंद ने की थी, ऑप्शन सी, माफ़ी चाहती हूँ। रामकृष्ण मिशन किन के द्वारा प्रारंभ किया गया था? तो हमने अभी देखा रामकृष्ण मिशन जो है स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा प्रारंभ किया गया था। रामकृष्ण मिशन की स्थापना 1897 ईस्वी में की थी, किसने की थी? तो रामकृष्ण मिशन की स्थापना विवेकानंद ने की थी। ये कई बार देखिए इस, इसको रिपीटेड मोड पे पूछा गया है, ठीक है, अलग अलग तरीके से।
ऑप्शन ए करेक्ट है। स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना किस साल में की थी? अठारह सौ इकसठ, अठारह सौ इक्यानवे, अठारह सौ तिरानवे, अठारह सौ सत्तानवे तो अठारह सौ सत्तानवे में की थी, ऑप्शन डी। स्वामी विवेकानंद द्वारा रामकृष्ण मिशन की स्थापना की गई थी तो अठारह सौ सत्तानवे डी में की गई थी। <clears throat> शारदा मणि कौन थी? ठीक है, राजा राम मोहन राय की पत्नी, रामकृष्ण परमहंस की पत्नी, विवेकानंद की माँ, केशव चंद्र सेन की पुत्री। तो शारदा मणि मुखोपाध्याय, जिन्हें शारदा देवी के नाम से जाना जाता है, इनका विवाह तेईस वर्षीय रामकृष्ण परमहंस से पाँच वर्ष की उम्र में 1859 में हुआ था। ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट हो जाता है। ईश्वर के बारे में सोचने के लिए मेरे पास वक्त नहीं है, क्योंकि अभी इस धरती पर ही बहुत काम किया जाना है। ये कथन किसका है? स्वामी विवेकानंद, स्वामी दयानंद सरस्वती, स्वामी रामकृष्ण परमहंस, स्वामी ईश्वर चंद्र विद्यासागर। तो देखिए, ये जो है ईश्वर के बारे में सोचने के लिए मेरे पास वक्त नहीं, क्योंकि अभी इस धरती पर बहुत काम है। ये जो है विचार जो दिया था, कथन प्रस्तुत किया था स्वामी ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने। ठीक है, याद रखिएगा, इस तरह के स्टेटमेंट से डायरेक्ट प्रश्न पूछे गए हैं। ब्रिटिश साम्राज्य पूरी तरह से सड़ चुका है, हर तरह से भ्रष्ट अत्याचारों से वह हीन है। ठीक है, ये कथन किसके द्वारा कहा गया? सिस्टर निवेदिता, सावित्रीबाई फुले, एनी बेसेंट, बाल गंगाधर तिलक। तो देखिए, ये जो है सिस्टर निवेदिता यानी कि विवेकानंद की शिष्या थी, इन्होंने कहा था कि ब्रिटिश साम्राज्य पूरी तरह से भ्रष्ट और अत्याचारी व हीन है। ठीक है, सिस्टर निवेदिता कौन थी? जो कि विवेकानंद जी की शिष्या थी। दयानंद सरस्वती द्वारा स्थापित है ब्रह्म समाज, आर्य समाज, प्रार्थना समाज, बहुजन समाज। तो आप देखेंगे कि इन्होंने जो है अप्रैल अठारह ईस्वी में बम्बई में आर्य समाज की स्थापना की, जिसका मुख्य उद्देश्य प्राचीन वैदिक धर्म की शुद्ध रूप से पुनः स्थापना करना और आर्य समाज आंदोलन का प्रसार प्रायः पाश्चात्य प्रभावों की प्रतिक्रिया के रूप में किया गया। और 1877 में आर्य समाज का मुख्यालय लाहौर में स्थापित किया गया, जिनके उपरांत आर्य समाज का अधिक प्रचार हुआ था। ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट हो जाता है। आर्य समाज की स्थापना का वर्ष है अठारह सौ पैंसठ, अठारह सौ सत्तर, अठारह सौ पचहत्तर, अठारह सौ अस्सी। इसके बाद यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी अठारह सौ पचहत्तर। आर्य समाज की स्थापना किसने की? रानाडे, दयानंद दयानंद सरस्वती, स्वामी विवेकानंद। इसके बाद आप देखेंगे दयानंद सरस्वती ने की थी। ठीक है, दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज की स्थापना की थी। वेदों के पुनरुत्थान का श्रेय किसे है? रामकृष्ण परमहंस, रामानुज, स्वामी दयानंद सरस्वती, स्वामी विवेकानंद। तो यहाँ पर जो है आर्य समाज के संस्थापक स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा शुद्ध वैदिक परंपरा में विश्वास करते थे। इन्होंने वेदों को, वेदों की ओर लौटो का नारा दिया और उत्तर वैदिक काल से आज तक सभी अन्य मतों को उन्होंने पाखंड या झूठ धर्म की संज्ञा दी है। ठीक है, तो कहने का तात्पर्य क्या है? वेदों के पुनरुत्थान का श्रेय किसे जाता है? स्वामी विवेक, स्वामी दयानंद सरस्वती को जाता है। ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाता है। वेदों की ओर चलो किसने कहा? तो अभी हमने देखा वेदों की ओर चलो किसने कहा है? दयानंद सरस्वती ने कहा है। ऑप्शन बी करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन भारत का मार्टिन लूथर कहलाता है स्वामी दयानंद सरस्वती, राजा राम मोहन राय, स्वामी विवेकानंद, स्वामी श्रद्धानंद। तो निम्नलिखित में से आप देखेंगे स्वामी दयानंद सरस्वती जो है वो भारत का मार्टिन लूथर कहलाते हैं। ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट हो जाता है। सत्यार्थ प्रकाश की रचना की गई थी राजा राम मोहन राय द्वारा, महात्मा गांधी द्वारा, स्वामी विवेकानंद द्वारा, स्वामी दयानंद सरस्वती द्वारा। तो स्वामी दयानंद सरस्वती का जन्म 1824 में गुजरात में मोरवी रियासत के एक ब्राह्मण कुल में हुआ था। उन्होंने 1860 ईस्वी में मथुरा में स्वामी विरजानंद जी से वेदों के शुद्ध अर्थ और वैदिक धर्म के प्रति आगत श्रद्धा प्राप्त की थी और 1867 ईस्वी में इन्होंने पाखंड खंडनी पताका लहराई। ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट हो जाता है। सत्यार्थ प्रकाश किसके द्वारा लिखा गया? राजा राम मोहन राय, बाल गंगाधर तिलक, स्वामी विवेकानंद, दयानंद सरस्वती। तो ये ऑप्शन डी दयानंद सरस्वती के द्वारा लिखा गया है। सत्यार्थ प्रकाश के लेखक हैं आर्य समाज के, सत्यार्थ प्रकाश के लेखक हैं, ठीक है, सत्यार्थ प्रकाश के लेखक हैं, माफ़ी चाहती हूँ, आई थिंक इसमें कुछ गड़बड़ हुआ है। देखिए ऑप्शन क्या है यहाँ पर, सत्यार्थ प्रकाश के जो लेखक है, ऑप्शन ही समझिए, सीधे इसका आंसर बताती हूँ। सत्यार्थ प्रकाश के लेखक कौन है, आपको अभी बताया मैंने। तो सत्यार्थ प्रकाश किसके द्वारा लिखा गया है? दयानंद सरस्वती के द्वारा। यहाँ लिख देती हूँ दयानंद सरस्वती, ठीक है, दयानंद सरस्वती, क्लियर है। इसके बाद सत्यार्थ प्रकाश पवित्र पुस्तक है आर्य समाज की, ब्रह्म समाज की, थियोसोफिकल सोसाइटी की, प्रार्थना समाज की। तो हमने देखा ये जो है आर्य समाज की पवित्र पुस्तक है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाता है। पुस्तक सत्यार्थ प्रकाश के लेखक कौन थे? स्वामी श्रद्धानंद, महर्षि डी के कर्वे, स्वामी दयानंद सरस्वती, पी पंडित श्री राम शर्मा आचार्य। तो पुस्तक सत्यार्थ प्रकाश के लेखक कौन थे? स्वामी दयानंद सरस्वती थे, ठीक है। अब निम्नलिखित संगठनों में से किसने शुद्धि आंदोलन का समर्थन किया? आर्य समाज, ब्रह्म समाज, देव समाज, प्रार्थना समाज। तो किसने किया है? स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा 1875 ईस्वी में बम्बई में स्थापित आर्य समाज ने धर्म परिवर्तन, हिंदुओं की हिंदू धर्म में वापसी के लिए शुद्धि आंदोलन का समर्थन किया, यानी कि ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट हो जाता है, ठीक है। नीचे दिए गए दो नीचे दो कथन दिए गए, एक को कथन ए, दूसरे को कारण आर के रूप में दिया गया है। आर्य समाज आंदोलन ने हिंदुओं में आत्मविश्वास और आत्मनिर्भरता का प्रदान किया है। आर क्या कहता है? आर्य समाज आंदोलन ने श्वेत जाति की श्रेष्ठता में विश्वास की जड़ों को कमजोर कर दिया है। नीचे दिए गए कूट का सही उत्तर का चयन करें। ए और दो दोनों सही है, आर और ए की सही व्याख्या करता है, ठीक है। इस तरह से आपको यहाँ पर कथन और कारण जैसे प्रश्न कई सारे पेपर में मिलेंगे। आप देखेंगे कि आर्य समाज की जो स्थापना दयानंद सरस्वती यानी कि मूल शंकर के द्वारा अप्रैल 1875 ईस्वी में बम्बई में की गई है और इसका उद्देश्य था कि प्राचीन वैदिक धर्म की शुद्ध रूप से पुनः स्थापना करना और भारत को धार्मिक, सामाजिक और राजनीतिक रूप से एक सूत्र में बांधने का यहाँ पर प्रयत्न करना था और इसके साथ साथ हिंदुओं में आत्मविश्वास और आत्मनिर्भरता प्रदान करना था, ठीक है। तो कहने का मतलब यहाँ पर क्या है, ए और आर सही है, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है, ठीक है। ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट हो जाता है। इसके बाद निम्न में से किसने कहा था अच्छा शासन स्वशासन की स्थापना नहीं है? लोकमान्य तिलक, स्वामी विवेकानंद, स्वामी दयानंद, रविन्द्रनाथ टैगोर। तो यहाँ पर देखेंगे कि माफ़ी चाहती हूँ, मुझे लग रहा है टाइपिंग में कोई एरर तो नहीं। अच्छा, शासन स्वशासन की स्थापना जो है नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर इस तरह के जो स्टेटमेंट है वो स्वामी दयानंद सरस्वती जो है विदेशी दासता को एक अभिशाप मानते थे और स्वतंत्रता और लोकतंत्र के हिमायती थे। उन्होंने आर्थिक विचारों में स्वदेशी का विशेष महत्व था और राजनीतिक क्षेत्र में वे कहते थे कि बुरे से बुरा देशी राज्य अच्छे से अच्छे विदेशी राज्य से अच्छा है। तो स्वामी दयानंद सरस्वती, ठीक है। इसके बाद निम्नलिखित में से किस व्यक्ति ने सबसे पहले स्वराज शब्द का प्रयोग किया और हिंदी को राष्ट्रभाषा माना? राजा राममोहन राय, स्वामी दयानंद, स्वामी विवेकानंद, बाल गंगाधर तिलक, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे स्वामी दयानंद जो है यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन बी होगा, क्योंकि स्वामी दयानंद सरस्वती ने स्वराज शब्द का प्रयोग किया और हिंदी को राष्ट्रभाषा के रूप में स्वीकार किया। निम्नलिखित को कलानुक्रम में रखिए, तुलसीदास, राजा राममोहन राय, स्वामी विवेकानंद, दयानंद सरस्वती। तुलसीदास का काल सोलहवीं शती है, राजा राममोहन राय का सत्रह सौ बहत्तर से अठारह सौ तैंतीस ईस्वी में और दयानंद सरस्वती का एटीन ट्वेंटी फोर से एटीन थर्टी थ्री ईस्वी तक और विवेकानंद का एटीन सिक्सटी थ्री से उन्नीस सौ दो ईस्वी तक था, ठीक है। तो सही कालक्रम अगर आप देखेंगे तो ऑप्शन बी यानी कि पहला, ठीक है। इसके बाद आप देखेंगे फिर दूसरे नंबर पे दूसरा आएगा, फिर तीसरा, फिर चौथा, इस तरह से कालक्रम है, समझे ना आप, अभी समझाया मैंने। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसने महाराष्ट्र में प्रार्थना समाज की समाज की स्थापना की थी? आत्माराम पांडुरंग ने, ज्योतिबा राव फुले ने, एम जी चंद्रकार ने, एम जी रानाडे ने। तो जो है प्रार्थना समाज की जो समाज की जो स्थापना है वो 1867 में, ध्यान रखिएगा 1867 में बम्बई में आचार्य केशवदास सेन की प्रेरणा से आत्माराम पांडुरंग द्वारा की गई थी। महादेव गोविंद रानाडे इस संस्था से 1869 ईस्वी में जुड़े और इसके मुख्य संचालक बने। इस संस्था का प्रमुख उद्देश्य था जाति प्रथा का विरोध, स्त्री पुरुष की विवाह की आयु में वृद्धि, विधवा विवाह, स्त्री शिक्षा को प्रोत्साहन देना था। तो ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट हो जाता है, आत्माराम पांडुरंग ने, ठीक है, ऑप्शन ए। प्रार्थना समाज संस्था के संस्थापक कौन थे? दयानंद सरस्वती, राजा राममोहन राय, स्वामी सहजानंद, महादेव रानाडे, गोविंद रानाडे। तो प्रार्थना समाज के जो आप अभी हमने देखा इनके संस्थापक एक्चुअली कौन थे, तो हमने आत्माराम पांडुरंग थे, ठीक है। इसमें ये ऑप्शन नहीं दिया है, तो ऐसे प्रश्न जब कभी-कभी पेपर में पूछ लिए जाते हैं ना, तो यहाँ पर जो है इसको हटा दिया जाता है जब ऑप्शन अवेलेबल नहीं हो, लेकिन पेपर में आते तो उस प्रश्न को कंसीडर नहीं किया जाता है। प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन थे? तो आत्माराम पांडुरंग थे, ठीक है। अभी इस तरह से क्वेश्चन किए तो कंफ्यूज नहीं होना अगर कोई ऐसा आता है तो। इसके बाद अंतिम प्रश्न क्या कहता है, महाराष्ट्र में प्रार्थना समाज का मुख्य संचालक कौन था? R G Bhandarkar, M G Ranade, Pandit Ramabai, Gopal Ganesh Agarkar, ठीक है। तो यहाँ पर जो है इस प्रश्न का उत्तर होगा एम जी रानाडे। तो महाराष्ट्र में प्रार्थना समाज का मुख्य संचालक कौन था? एम जी रानाडे। क्लियर है यहाँ तक? इस प्रश्न का उत्तर ऑप्शन बी हो जाएगा। तो फिलहाल के लिए थैंक यू सो मच यहाँ तक वीडियो को देखने के लिए। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, वीडियोस को शेयर करें और जितने नए नए इनिशिएटिव्स आ रहे हैं उनको निरंतर देखते रहिए, हमारे साथ निरंतर जुड़ते रहिए। इसी तरह से कारवां जुड़ता जाएगा, हम सब आगे बढ़ेंगे और अपने लक्ष्य को प्राप्त करेंगे। अपना ध्यान रखें, अपनों का ध्यान रखें। धन्यवाद।